हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रश्मि। रश्मि की family kitchen में आप सबका स्वागत है। तो आज मैं बनाऊंगी मूली के पत्तों और जड़ की बहुत बढ़िया तीखी चटपटी सब्जी, बहुत ही टेस्टी बनती है। तो यहाँ मैंने आधा किलो मूली के पत्ते जड़ सहित लिए हैं। तो अच्छे से इनको तीन से चार बार धुल लिया। अभी मार्केट में बड़े अच्छे ये देखिए मूली के पत्ते आ रहे हैं। तो बढ़िया से इनको धुल लिया है मूली के पत्तों और जड़ को। अब जड़ को देखिए अलग हटा देंगे और बढ़िया से देखिए धुल लेना। सबसे पहले तो ये काम करना है। और अच्छे से अब देखिए मूली के जो पत्ते हैं ना, एक से करके एक बंडल सा बना लेंगे। इसको कट करेंगे, पहले एक सा कर लेंगे, एक एक करके अच्छे से इसको पकड़ना है। तो बहुत ही फ्रेंड्स बहुत ही बढ़िया सब्जी बनती है और फ़ायदा भी करती है muli ki sabji. अभी शुरुआत में जो मूली आती है बहुत ही अच्छी इसकी सब्जी बनती है। तो ज़रूर बनाकर देखना किस किस के यहाँ पर इस तरीके से ये मूली के पत्तों की सब्जी बनती है जड़ सहित।
तो कहीं कहीं इस सब्जी को muli ka sag भी बोला जाता है, तो कमेंट कर कर बताना कि आपके यहाँ क्या बोला जाता है।
तो इस तरीके से आप इसको कट कर लेना बड़े आराम से। देखिए चाकू से कट हो जाता, आप हंसिया से भी काट सकते हैं। तो चाकू से बहुत ही जल्दी से ये कट हो जाता है इनके पत्ते। तो इस तरीके से मैं छोटा छोटा पतला पतला देखो मैं कट कर ले रही हूँ। तो इसकी सब्जी बड़ी ही टेस्टी बनती है और चटपटी सब्जी बनाए बहुत ही आराम से बन जाती है, कोई झंझट नहीं लगता है। तो मैंने देखिए इसको और छोटा-छोटा कर दिया है, थोड़ा बड़ा जैसे कट हो जाए तो इसमें और थोड़ा-थोड़ा लेके इसको कट करते हो। इस तरीके से ये कट चुका है। तो इसके पत्ते काट लिए हैं। अब ये देखिए जड़ को आप चाहें गोल काट सकते हैं या फिर देखिए एक जो जड़ लेनी है ना मूली की और उसमें तीन चार कट लगा देने हो। इस तरीके से पतला पतला इनको कट कर लेना है। तो इसी तरीके से मैं जड़ को भी काट ले रही हूँ। तो बढ़िया सी चटपटिया सब्जी इसकी बनाएंगे। तो कट हो चुकी। इधर देखिए ढेर सारी मैंने हरी मिर्च ली है, आप अपने अनुसार ले सकते हैं जैसा तीखा पसंद हो। और खूब सारा लहसुन कट कर लिया है। तो चलिए बनाते हैं। यहाँ लिया है सरसों का तेल डाला है। सरसों के तेल में ये सब्जी बड़ी ही टेस्टी बनती है। तो तेल अच्छे से गर्म कर लिया है, तो इसमें जीरा डाल दिया है और हींग डालेंगे इसमें। और इस सब्जी में बहुत ज़्यादा मसाले नहीं पड़ते हैं। और जो हरी मिर्च लहसुन कट करके रखा है इसमें डाल देंगे और अच्छे से इसको भून लेना है। एक साथ ही मैंने इसको डाल दिया है और बस इसको चलाते हुए बस एक मिनट लगता है और ये अच्छे से दोनों भुन जाते हैं। तो यहाँ देखिए अच्छे से मिर्च और लहसुन को भून लिया है, बढ़िया से भुन चुका। अब इसी में डाल देंगे हल्दी। तो हल्दी इसी तेल ही में ही डालना है और स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है, थोड़ा सा और डाल दिया है और अच्छे से इनको मिक्स कर देंगे। और अब इसमें डाल देंगे जो कट करके रखे हैं मूली की जड़ है ना, उनको डालेंगे। तो बस ये देखिए भुन चुका है। तो अब ये देखिए मूली की जड़ को डाल देना है आराम से। तो बस यहाँ पर इसको मिक्स कर देना है बढ़िया से। और ये मूली की जड़ को एक से दो मिनट अच्छे से थोड़ा भून लेना है, फ्राई कर लेना है, थोड़ा सा ये पक जाए। तो ऐसे ही मीडियम टू लो गैस पर इसको पका लिया है। देखिए इस तरीके से हो जाए। उसके बाद जो पत्ते कट करके रखे हैं उनको ऐड कर देना है। तो जैसे ही देखिए इतने सारे ये पत्ते लगते हैं, जैसे ही इसको एक दो बार देखिए चलाएंगे और बस ये बैठते चले जाते हैं, बहुत कम सब्जी रह जाती है इसकी। तो देखिए जैसे ही आधा मिनट इसको देखिए उलट पलट किया है, बिल्कुल से बैठ गई है सब्जी। तो बहुत ही झटपट से बन जाती है, बिना उबाले भी इस सब्जी को देखिए इस तरीके से बनाएं और बॉयल करके भी बनाई जाती, वो भी टेस्टी बनती, उसकी भी रेसिपी मैं जल्द ही शेयर करूंगी। तो यहाँ मैंने डाल दिया है थोड़ा सा सब्जी मसाला। तो इसमें ज़्यादा कोई मसाले नहीं पड़ते, आप गरम मसाला भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन ये सब्जी इस सादे मसाले से ही बस अच्छी लगती है। बस हल्दी डालिए और नमक डालिए और अपने अनुसार डाल सकते, थोड़ा चाट मसाला भी डाल सकते। तो मैंने इसको ढक दिया है, मीडियम टू लो गैस पर इसको पकाना है पाँच मिनट। उसके बाद बीच-बीच में इसको चलाते रहना है। तो देखिए मैं इसको एक बार चेक कर ले रही हूँ, तो दो से तीन बार मैंने इसको देख लिया था। इसी तरीके से फिर मैं ढककर आराम से चारों तरफ से एक सी सब्जी कर देंगे और उसके बाद फिर से ढककर पका लूँगी। तो इसी तरीके से जब तक पकाना है, जो पानी जैसे छोड़ती है ना सब्जी, उसको बिल्कुल ही सूखा कर लेना है सब्जी, इस तरीके से पकानी है। तो यहाँ देखिए ऑलमोस्ट मेरी जो सब्जी है मूली के पत्तों और जड़ की सब्जी देखिए बनकर तैयार है। थोड़ा सा मैंने मीडियम टू हाई गैस कर दिया, थोड़ा सा इसको चटका लिया है सब्जी को, जिसे मतलब थोड़ा सा पानी सा हल्का सा लगता है ना, तो उसको थोड़ा एक मिनट ऐसे ही सामने देखते हुए कर लिया। कितनी बढ़िया से देखिए सब्जी है बनकर तैयार। तो चलिए इसकी सर्विंग कर लेते हैं। तो ज़रूर फ्रेंड्स बनाना। तो रेसिपी कैसी लगी है ज़रूर कमेंट कर कर बताना, और किस किस के यहाँ ये muli ke patton ki sabji बनाई जाती है तो कमेंट कर कर ज़रूर बताना, और किस किस के यहाँ इस सब्जी muli ki sabji की भुजिया या साग क्या बोला जाता है वो भी कमेंट कर कर बताना। पसंद आई हो रेसिपी तो एक लाइक तो ज़रूर कर देना, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर ज़रूर कर लीजिएगा। तो प्लीज़ सपोर्ट मी और चैनल से जुड़े रहें, और चैनल पर और रेसिपी दिवाली स्पेशल आप रेसिपी आ चुकी हैं तो देख सकते हैं, तो ज़रूर बनाकर देखना। इस तरीके से muli ke patton ki sabji बहुत ही टेस्टी बनती है। I hope आपको पसंद आई हो। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।